हेलो दोस्तों, S.k Electronicks work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों कस्टमर की शिकायत ये है कि सेटअप बॉक्स के अंदर एक समस्या आ रही है, जो कि उसने क्या किया था कि इसके अंदर कार्ड भी रिप्लेस कराया था कुछ समय पहले, लेकिन उसमें भी जब भी दिक्कत थी और अभी भी सेम वही दिक्कत है। कस्टमर लेके आया, देखिए हमारा ये सेटअप गया हुआ है, ये लीड देख सकते हो, ये यहाँ पे हमने एलईडी लगा रखी है, लेकिन हमारा रिपेयरिंग का सेटअप वहाँ पे है, लीड वीड देख सकते हो। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें चलते चलते या तो ज़ीरो आ जाती है, एक आ जाता है और अपने आप ही सेटअप ऑफ ऑफ हो जाता है, ऑन ऑफ हो जाता है चलते चलते ही। तो देखिए दोस्तों ये अब हम सेट ऑन कर रहे हैं तो देख सकते हो वहाँ पे डिस्प्ले आ रही है ये सेट की, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों वहाँ पे चैनल चल चुका है, आप देख सकते हो उस एलसीडी पे। वो हमने इसलिए लगा रखी है क्योंकि दोस्तों वहाँ पे भी काम करते हैं, इधर भी काम करते हैं। तो दोस्तों जब ऐसी समस्या बनती है सेटअप बॉक्स के अंदर, हमें कैसे चेक करना चाहिए। देखिए इसमें चैनल चल रहा है, लेकिन कुछ समय बाद दो तीन चार पाँच मिनट बाद इसमें ज़ीरो या एक या रीस्टार्ट होने की समस्या बनती है। अब दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको एकदम जेन्युइन सॉल्यूशन बताया जाएगा। कोई चीज़ बदली नहीं जाएगी कि सप्लाई बदल दो, कार्ड बदल दो, वही रिपेयर की जाएगी, ठीक है ना, वही चीज़ रिपेयर की जाएगी। क्योंकि दोस्तों बदल तो हर कोई सकता है, बदल तो बदलना किसका काम होता है, जो अनट्रेंड बंदे होते हैं, जो उसी चीज़ को रिपेयर करे वो असली मैकेनिक उसको बोलते हैं। तो दोस्तों अब हम इस चीज़ को आपके सामने रिपेयर करके दिखाएंगे, पूरा कंप्लीट वीडियो को देखना, अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि दोस्तों इस चीज़ के सौ दो सौ रुपये आराम से ले लेते हैं और दोस्तों आपका नुकसान भी ना हो और आपका ये काम भी हो जाए, इसलिए हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों जो चैनल पे नए प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं ले रहे, कोई चार्ज नहीं ले रहे। तो दोस्तों जल्दी से हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो ये दोस्तों इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर है, काफ़ी अच्छे अच्छे पेच भी खोल लेता है, छोटे मोटे बड़े, ज़्यादा हैवी ड्यूटी में नहीं होता है, लेकिन एक नॉर्मल पर्पज़ के लिए आप जैसे स्टेबलाइजर, जो छोटे स्टेबलाइजर होते हैं, बड़े स्टेबलाइजर होते हैं, वो सेटअप बॉक्स, मोबाइल, मतलब काफ़ी सारे इसमें टूल्स आते हैं, मतलब कि काफ़ी सारी बिट आती हैं। तो मैंने ये लिया था A R A markets dot in से लिया था दोस्तों, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, अगर आप भी ख़रीदना चाहोगे तो मैं आपको लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। मतलब आपका दस मिनट का काम को ये एक मिनट में भी नहीं लगने देगा। काफ़ी सारे सेटअप बॉक्स एम्पलीफायर ऐसे आ जाते हैं, काफ़ी सारे पेच होते हैं उनमें। तो देखिए दोस्तों हमने ये खोल दिया है सेट। खोलने के पश्चात दोस्तों आपको सबसे पहले ऐसी प्रॉब्लम में क्या चेक करना चाहिए, सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जो प्रॉब्लम फंसती है सबसे पहले ये हमारी कार्ड से फंस जाती है, ये डिस्प्ले सप्लाई से फंस जाती है, पर लेकिन 90 परसेंट चांसेस जो होते हैं सप्लाई से होते हैं। तो सबसे पहले हमें वोल्टेज चेक करनी होगी, मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पे लगा के एक प्रोब ग्राउंड पे करके, और ये जो वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से टू नंबर पिन भी ग्राउंड होती है और दोस्तों आपकी फाइव नंबर पिन भी ग्राउंड होती है। तो यहाँ पे हम एक पिन लेंगे, मतलब या ब्लेड लेंगे जिससे कि पिनों में ये जा सके। तो सबसे पहले हम फाइव वोल्ट चेक करते हैं इसकी, देखिए सही तरीके से हम इसकी फाइव वोल्ट चेक करेंगे।
तो ये ग्राउंड पे लगाया और पहली पिन पे, यानी कि जो कार्ड पे जो वोल्टेज आ रही है, देखिए फाइव की जगह सिक्स आ रही हैं। और अभी मैं थोड़ा मीटर दूसरा ही लेता हूँ, उसमें थोड़ा बारीक भी है और वो थोड़ा में थोड़ा आपको सफाई से भी दिखाई देगा। तो ये देखिए दोस्तों मैंने मीटर दूसरा ले लिया, इसमें प्रोब भी बारीक है और इसमें पेचकस भी अच्छे से मतलब ये जो हमारा ये है ना आपका ब्लेड, ये भी अच्छे से आ रहा है। अब देखिए पिन नंबर वन पे ग्राउंड पे लगा के एक पिन को, जहाँ केबल कनेक्टर होता है उसको ग्राउंड बोलते हैं। तो ये देखिए फाइव पॉइंट नाइन्टी टू, ये भी ठीक है। दूसरी वोल्ट चेक करते हैं, ये ज़्यादा होती है इसलिए नहीं दिखाएगा, इक्कीस बाईस, मैं इसे दो सौ पे करूँगा तो आ जाएगा। तो दूसरी भी चौदह कुछ वोल्ट सही है। और लास्ट थ्री पॉइंट थ्री देखते हैं, तो थ्री पॉइंट थ्री भी दोस्तों आ रही हैं। अब दोस्तों वोल्टेज प्रॉपर आ रही हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी ऐसी समस्या ये क्यों कर रहा है? अब ये समस्या आने वाली है, कुछ देर बाद आपको दिखाऊंगा समस्या बनेगी। देखिए अब मैं आपको दोस्तों सप्लाई पे भी वोल्टेज चेक करा के दिखा देता हूँ। पहले मैंने आपको जो कार्ड पे जाए वो चेक करें, अब सप्लाई पे भी, क्योंकि दोस्तों क्या होता है जो वायर होते हैं काफ़ी समय बाद ऐसा होता है थोड़ी बहुत वोल्टेज ड्रॉप करने लगते हैं। अगर वो वोल्टेज ड्रॉप होते हैं तो ये दिक्कत बनने लगती है। तो देखिए थ्री पॉइंट थ्री और यहाँ पे बारह की जगह चौदह वही सही है, फिर इक्कीस वोल्ट, इक्कीस की जगह चौबीस आते हैं इसमें चौबीस, तो वो भी यहाँ पे करीब करीब ठीक आ रहे हैं। मतलब अभी मैंने बारह की चेक करी, देखिए यहाँ पे अभी दिखा नहीं रहा क्योंकि वहाँ चौबीस होगी, मैंने बीस पे सेट किया है। देखिए ये भी बिल्कुल मतलब सप्लाई से कार्ड तक भी वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट जा रहे हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों ऐसा क्या है, अब यहाँ पे फॉल्ट थोड़ा सा इसमें शायद आ जाएगा, अभी देखेंगे। सभी कंपोनेंट यहाँ पे कोई गर्म भी नहीं हो रहा है, कोई ऐसा नहीं है ओवर हीट भी हो रहा है यहाँ पे कोई कंपोनेंट, यानी फिजिकली हमें दिख भी नहीं रहा है कि कोई चीज़ फूकी हुई है, जली हुई है या फटी हुई है, फूली हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है। लेकिन दोस्तों फॉल्ट ऐसा क्या है, क्योंकि दोस्तों उस समय पे देखिए देखिए आपके सामने बंद हो गया, अभी कुछ नहीं किया मैंने। देखिए सेट ऑफ हुआ, ये ऑन हुआ, देखिए बिल्कुल अभी आपके सामने देखिए ऑन ऑफ हो रहा है अपने आप। देखिए दोनों मेरे हाथ यहाँ पे हैं, आप देख सकते हो ये बंद हो गया। मैंने यहाँ पे आपको स्विच से ऑन ऑफ करके दिखा देता हूँ, देखिए बिल्कुल अभी ये अभी बंद हुआ अपने आप ही। देखिए इस समय सेट बंद है, देख सकते हो डिस्प्ले नहीं आ रही। मैं अब आपको वोल्टेज चेक करा देता हूँ, कभी आप ये सोचो कि दूसरे से बंद करवा दो, क्योंकि धोखाधड़ी वाला काम नहीं है हमारे पास। ये देखिए थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट और ये देखिए फाइव वोल्ट, देखिए करेक्ट आ रही है, लेकिन कार्ड में कोई भी सप्लाई नहीं है। इसका मतलब दोस्तों इसके अंदर फॉल्ट है कुछ ना कुछ। तो अब वो फॉल्ट क्या है अभी इसे फाइंड करेंगे और निकालेंगे। देखिए अपने आप ही चल गया ये, मतलब बंद करके अगर दोबारा चलाएं तो चल भी जा रहा है। देखिए ये देखिए जीरो बारह पे आ गया, कुछ समय बाद ये बंद होगा, फिर चलेगा अपने आप ही। तो दोस्तों ऐसा क्या है रीज़न जिस वजह से ऐसी दिक्कत आ रही है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ये दिक्कत दोस्तों तब बनती है, देखिए वन आ गया इसमें लिखा हुआ, ये देखिए एक जीरो जीरो। देखिए अब ये दोस्तों दिक्कत जब बनती है हमारी, जब दोस्तों सप्लाई चलते चलते आपकी कोई सी वोल्टेज मिसिंग कर जाए, वीक पड़ जाए, या किसी वोल्टेज में कार्ड पे जाने वाली वोल्टेज जो होती है, जैसे 3.3 है, 5 वोल्ट है, 12 वोल्ट है, 21 वोल्ट है, अगर इनमें से दोस्तों कोई सी वोल्टेज फ्लक्चुएशन कर जाए या एकदम से मंदी होकर तेज़ हो जाए, अब ये किस वजह से बनती है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। भाई सप्लाई में आप मंदी दो तेज़ दो वोल्टेज, लेकिन सेकेंडरी सेक्शन में बराबर ही आती है, ये बिल्कुल फिक्स है। लेकिन वो वोल्टेज अगर फ्लक्चुएशन में हमारे कार्ड तक जाए तो जब दिक्कत करती है, तो वो कार्ड से और सप्लाई में क्या मैटर है बीच में, तो वो है दोस्तों हमारी वायर। वायर क्या होती है, कुछ समय बाद एक लाइफ होती है इस वायर की भी, एक साल डेढ़ साल या दो साल ज़्यादा ज़्यादा। तो उस समय बाद क्या होता है, ये अंदर से गलने लगती है, मतलब इसमें अंदर करंट भी जा रहा है और विद्युत धारा जो प्रवाहित हो रही है इसके अंदर, इलेक्ट्रॉन जो जा रहे हैं, उसमें क्या होता है दोस्तों, कार्बन लग जाता है कुछ समय बाद। क्योंकि दोस्तों ये कुछ तो नमी में होते हैं और काफ़ी ज़्यादा लोकल क्वालिटी के वायर लगाए गए होते हैं, इनमें अच्छी क्वालिटी के वायर नहीं लगाए गए होते, पीवीसी मोटी होती है, बाकी तार जो होता है वो हल्का ही होता है। तो वो कुछ समय बाद काला पड़ने लग जाता है, कार्बन लगने लग जाता है, उसमें क्या होता है आपकी वोल्टेज मिसिंग करने लग जाती है। जब इस पर लोड आता है, मतलब कहने मतलब ये है, जब वो हमारा लोड बढ़ जाएगा तुरंत ही ये दोस्तों अप डाउन वोल्टेज करने लगते हैं। तो दोस्तों अभी हमारा फॉल्ट मिल चुका है कि किस चीज़ में है। तो ये फॉल्ट दोस्तों होता है हमारा प्रॉपर, ये जो वायर लगे होते हैं रेनबो वायर इसके अंदर, इनमें होता है। जब काफ़ी बार काफ़ी समय हो जाता है ना सेटअप बॉक्स को, तो तब दिक्कत आती है। तो हमें करना क्या है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा, बहुत सिंपल सॉल्यूशन बताऊंगा। आपको सप्लाई को बाहर निकालना है, ठीक है। सप्लाई को मैं बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ से, ये दोनों तीनों चारों पायों को इसको कनेक्ट करके मैं अभी निकालता हूँ बाहर। तो मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ। दोस्तों प्लीज़ यार, अगर आप बंदे सच में नए हो हमारे चैनल पे, सब्सक्राइब कर लो और लाइक भी कर देना, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक भी कर लेना, जिससे कि आपको हर एक वीडियो हमारे से रिलेटेड, इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड नई नई वीडियो मिलती रहे। क्योंकि हमारे एक रोज़ वीडियो डालते हैं, कभी कभार महीने में एक या दो बार मिस हो गया तो कोई बात नहीं, क्योंकि उस समय पर हम भाई हम इंसान हैं, मशीन तो है नहीं, बीमार भी पड़ते हैं, कोई दिक्कत भी हो जाती है, घर गृहस्थी भी रहते हैं दोस्तों, काम भी करते हैं दुकान पे। क्योंकि दोस्तों हमारा ऐसी है, दुकान पे काम भी करना है और वीडियो शूट करनी है, जो कस्टमर लेकर आता है उसी रिपेयर करने बैठ जाते हैं, उसी की आपको वीडियो बनाते हैं, ओरिजिनल वीडियो वैसे बनाते हैं। तो प्लीज़ यार आपसे सभी से एक निवेदन है कि आप लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों देखिए, हमने जो पुराने वाले तार हैं उनको बाहर निकाल दिया है सप्लाई से, यानी कि सप्लाई से हमने रिमूव कर दिया है पुराने तार को। तो अब हमें करना क्या है, यहाँ पे अपना जितना भी भाई कार्ड से सप्लाई तक जा सके उसमें वहाँ तक वो नाप लो और एक दो इंची फालतू वायर काट लेना है। तो अब देखिए दोस्तों, हमें यहाँ पे कार्ड को भी खोल लेना है जल्दी से। ये जो कार्ड लगा हुआ है डिजिटल कार्ड, क्योंकि दोस्तों सप्लाई और कार्ड जो है काफ़ी महंगाई पे चल रहे हैं। कार्ड तो काफ़ी बहुत महंगा चल रहा है आजकल, और जो सप्लाई है वो भी महंगी ही चल रही है। लेकिन दोस्तों सस्ती तो कर दी है बहुत सी कंपनियों ने, लेकिन क्या कर दिया है उसमें मटेरियल जो है, रॉ मटेरियल जो है वो एक थर्ड क्वालिटी कर दिया और शॉर्ट से शॉर्ट बना दिया सप्लाई को, मतलब छोटे से छोटा बना दिया है। सप्लाई तो वही है लेकिन सामान उसके अंदर जो लगा हुआ है वो छोटे छोटा लगाया गया है और क्वालिटी बिल्कुल ही घटा दी गई है। बस ये है कि चल जाए और कस्टमर तक चला जाए, बाकी बाद में ख़राब होना हो या ऐसा कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों पुरानी चीज़ को रिपेयर करके चलाने में मज़े ही कुछ और होता है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों कार्ड को हमें बैक साइड से कर लेना है इस तरह से। मैं थोड़ा जूम भी करूँगा आपके लिए, थोड़ा आपको कार्ड को इस तरह से बैक साइड से करना है, ठीक है, याद रखना है। इस तरह से करके आपको सबसे पहले ये छः की छः जो सप्लाई की पिने हैं, सप्लाई के जो कनेक्टर लगता है इस पर, आपको इस पर सोल्डरिंग करनी है हल्की हल्की सी, जिससे कि आपका जो वायर लगाओगे इस पर दिक्कत ना बने। तो हम यहाँ पे इस पर अच्छे से सोल्डरिंग कर लेते हैं। ऐसे ही आपको सप्लाई जो है आपकी उस पर भी करनी है। उस पर ऑलरेडी हुई हुई है क्योंकि हमने अभी उसमें से कनेक्टर निकाला था तो उस पर सोल्डरिंग हुई हुई है। तो दोस्तों देखिए हम यहाँ पे इसके कनेक्टर में अच्छे सोल्डरिंग कर दे रहे हैं। और जब आप इस पर सोल्डरिंग करो लास्ट में ये चीज़ याद रखनी है, कोई भी पिन आपस में शॉर्ट ना हो पाए। तो इस तरह के दोस्तों हमने रेनबो वायर लिए, यहाँ पे छः वायर ले लिए हैं। छः की जगह आप पाँच भी ले सकते हो, लेकिन पाँच में अगर आप लेते हो तो कुछ समय बाद ग्राउंड हल्का पड़ जाता है, तो आप छः के छः ही वायर लें यहाँ पे, क्योंकि दो ग्राउंड होते हैं इसमें, दो थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट के होते हैं और दोस्तों अपना यहाँ पे इक्कीस वोल्ट और बारह वोल्ट होते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे छः वायर लिए और यहाँ पे वन बाय वन करके हमें यहाँ पे सोल्डरिंग कर देनी होगी छः के छः पिनों पे, ठीक है ना। जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल प्रॉपर आपको ऐसे ही करनी है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करना, बहुत आराम से करना है। दस बीस मिनट में सारा काम आपका हो जाएगा। देखिए मैं ये नहीं कहता एक मिनट में ठीक करें, दो मिनट में ठीक करें, ऐसा नहीं है भाई। कस्टमर लाया सम टाइम भी तो लगता ही है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट करने बैठ गए, थोड़ा समझना होता है फॉल्ट को कहाँ से है कैसे है, तो वो अगर वो डायग्नोसिस करना सीख जाओगे तो दोस्तों दिक्कत ही नहीं आएगी, ठीक है। आज से दो तीन साल पहले हम भी हमने ये वीडियो बनाई थी दोस्तों ऐसी ही प्रॉब्लम पे, लेकिन आजकल हमारे चैनल पे नए बंदे जुड़े हैं पहले से, तो दोस्तों वो उनके लिए है ये वीडियो। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे सोल्डरिंग काफ़ी अच्छे से कर दी है, बीच में आपको ब्लेड घुमा देना है। इससे क्या होगा, जिससे कोई भी थोड़ा मोड़ा वायर जो लगा होगा वो दोस्तों नहीं रहेगा दिक्कत। तो अब हम यहाँ पे बिल्कुल सीधी सीधी ऐसे ही सोल्डरिंग कर देनी है। तो हमने वायर को पलट लिया है बिल्कुल सीधी सीधी। अगर कार्ड आपने उल्टा किया तो सप्लाई भी उल्टी करके बिल्कुल सीधे सीधे कनेक्शन करने हैं छः के छः आपको। तो बड़े सिंपल तरीके से वो करने हैं आपको, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बहुत आसानी से हो जाएगा।
तो यहाँ पे हमने छः के छः वायर पे कनेक्शन कर दिए हैं। कम से कम दोस्तों तीन साल इसकी लाइफ बन जाएगी सेटअप बॉक्स की अब ये वायर लगने के बाद। अगर आप और भी अच्छी क्वालिटी का लगाते हो तो आपके हाथ में है, ठीक है। दोस्तों ये भी नहीं है कि परमानेंट कस्टमर को करके दे दें। दोस्तों अगर आपके पास कस्टमर नहीं आएगा एक साल आधे साल के बाद तो आप कमाओगे क्या? ये भी चीज़ हमें याद रखनी होती है, ध्यान रखनी होती है। अब कहोगे सर ये आप क्या कह रहे हो, ऐसा नहीं है दोस्तों। जब आप काम करोगे ना, दुकान खोलोगे, सबको पता लग जाता है। हम यहाँ फील्ड में काम कर रहे हैं, कमा रहे हैं दोस्तों, हमें पता है कैसे कमाया जाता है, कस्टमर से पैसे कैसे निकाले जाते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे केबल कनेक्टर लगा लिया, ऑडियो वीडियो लीड लगा ली। अब इसको सेट को करते हैं ऑन और अब आपको प्रॉपरली चला के दिखाते हैं। तो दोस्तों मैं इस चीज़ की गारंटी लेता हूँ, इस चीज़ को करने के बाद 100% आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि ये दिक्कत इसी से बनती है। पहले वीक सिग्नल भी आ रहे थे, अब देखिए पी सिक्सटी नाइन यानी कि पूरे 69 यानी कि 70 ही सिग्नल इसमें अब आ रहे हैं। पहले इसमें रुक रुक के भी चल रहा था दोस्तों, 24-25 सिग्नल आए थे, वो मैं आपको दिखाना भूल गया। इसमें सिग्नल भी वीक थे, मतलब वो वीक किस वजह से आते, वोल्टेज कम जा पा रही थी वहाँ पे, मतलब जा तो पूरी रही थी लेकिन जिस समय लोड होता वहाँ पे उस समय दिक्कत होती थी। तो देखिए दोस्तों वीडियो भी अच्छे से अब चल पा रही है, सेटअप बॉक्स भी वही है, सब कुछ प्रॉपर दोस्तों अब आप अच्छे से काम करेगा, क्योंकि ये ज़्यादातर दिक्कत बनती है सप्लाई की वायर की वजह से। अब वही वायर हमने बिल्कुल नई कनेक्शन करके डाल दिए, क्योंकि ये जो कनेक्टर होते हैं ये गल जाते हैं, ये काफ़ी हार्ड हो रही है तार, और हार्ड हो जाने की वजह से इसके अंदर का जो कॉपर है वो ख़राब हो जाता है और चटक जाता है, और ये जो कनेक्टर है कार्बन लग जाता है, तभी ये समस्या बनती है। तो दोस्तों सेटअप बॉक्स प्रॉपर अच्छे से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ना दिक्कत इसमें आएगी। आप कस्टमर को आप इसे आसानी से दे सकते हो और अपना जो भी सर्विस चार्ज 80 या 100 रुपये ले सकते हो, कोई भी इसमें समस्या नहीं आएगी। और कस्टमर भी खुश होकर से चलाएगा, क्योंकि दोस्तों सप्लाई में भी डेढ़ सौ दो सौ रुपये अब ले लेते हैं, उसमें एक आध महीने गारंटी देते हैं। आप इसमें भी दोस्तों गारंटी दोगे कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन गारंटी ना दो तो अच्छा है, क्योंकि कस्टमर ऐसा होता है आज हमने भाई ये करके दिया, किसी ने वहाँ पे जाकर टू फेस में लाइट लगा दिया, कुछ उल्टा सीधा कर दिया, तो दिक्कत आ सकती है। तो आप इस चीज़ की ना गारंटी दे तो ही सही है, पर लेकिन जो आपने काम किया ये अगर दिक्कत दोबारा आती है दो चार हफ्ते महीने भर में, तो दोस्तों इस चीज़ की आप गारंटी ले सकते हो, लेकिन सप्लाई की आपको गारंटी नहीं लेनी है। तो देखिए दोस्तों प्रॉपर मैं बंद करके चला रहा हूँ, सिग्नल प्रॉपर सब कुछ आ रहे हैं और हमारा सेटअप बॉक्स ओके है। तो इसी तरह से दोस्तों आप कर सकते हो। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया, और वीडियो देखने के लिए पूरी लास्ट तक थैंक यू. तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।